हेलो दोस्तों तो कैसे हो आप लोग? आज मैं आपके लिए केमिकल सेक्टर का स्टॉक लेकर के आया हूँ, जो कि इनका मुझे क्वार्टरली रिजल्ट बहुत अच्छा लगा है और जो ईयरली बेस पे इनका <clears throat> profit आ रहा है, बहुत शानदार आ रहा है प्रॉफिट। तो दोस्तों ये एनएससी और बीएससी में लिस्टेड है, मार्केट कैप है पाँच सौ नब्बे करोड़, करंट प्राइस चल रहा है दो सौ सड़सठ और हाई बनाया तीन सौ पैंतीस, लो है छियानवे रुपये का। और स्टॉक पी के हिसाब से बिल्कुल अंडर वैल्यू स्टॉक बहुत ज़्यादा सस्ते मिल रही है स्टॉक सात दशमलव चालीस, ठीक है। बुक वैल्यू एक सौ एक रुपये है, डिविडेंड कंपनी प्रोवाइड नहीं करती। आर ओ सी तेईस है, आर ओ ई इक्कीस है, इक्कीस परसेंट है। फेस वैल्यू दस दस रुपये के प्रमोटर के पास बावन परसेंट की होल्डिंग है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो जीरो दशमलव पैंतालीस और एनुअल प्रॉफिट है पैंतालीस करोड़, रिटर्न कंपनी का कर्ज है निन्यानवे करोड़ का और रिटर्न ऑन इक्विटी इक्कीस परसेंट, इंडस्ट्री पी है चौबीस, ई पी एस है बयालीस रुपये, फ्री कैश फ्लो नेगेटिव में बाईस करोड़। अगर हम लोग बात करें प्रॉस की तो company is expected to give good quarter. Company से एक्सपेक्ट किया जा रहा है कंपनी अच्छा हमें रिजल्ट ला करके देगी और ला भी रही है। Company has a good return on equity, R O E track record three year R O E thirty four point four, चौंतीस दशमलव चार परसेंट की आर ओ ई ट्रैक है, ट्रैक रिकॉर्ड तीन साल का है। प्रमोटर के पास promoter holding has increase by दो दशमलव चार नौ परसेंट ओवर लास्ट क्वार्टर। अगले क्वार्टर, पिछले क्वार्टर में इतने ढाई परसेंट की होल्डिंग इंक्रीज की है प्रमोटर ने, तो कहीं ना कहीं गुड सिग्नल मिलता है, हमें अच्छा सिग्नल मिल रहा है इस स्टॉक से। तो जैसा कि ये केमिकल सेक्टर का स्टॉक है और क्वार्टरली रिजल्ट की अगर बात करें, दिसंबर वाले क्वार्टर में चालीस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ, सितंबर में सैंतीस और जून में बाईस, मार्च में बाईस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ है। अगर हम लोग कंपेयर करेंगे दो हज़ार इक्कीस और बाईस में तो बहुत अंतर हो जाएगा, ज़मीन आसमान का अंतर हो जाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छा प्रॉफिट ला रही है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो छब्बीस करोड़ का हुआ दिसंबर में, जून सितंबर में हुआ पच्चीस, जून में हुआ चौदह, मार्च में हुआ है चौबीस करोड़ का और <clears throat> net profit. अगर profit and loss yearly base पे देखें, टीटीएम में देखो 120 करोड़ का हो गया ऑपरेटिंग प्रॉफिट और मार्च 2022 में हुआ अट्ठावन, 2021 में हुआ अड़सठ, 2020 में हुआ है इक्कीस, सॉरी इक्यावन और 2019 में हुआ अट्ठाईस। काफ़ी शानदार प्रॉफिट ला रही है स्टॉक ईयरली बेस पे। अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो नवासी करोड़ का नेट प्रॉफिट आया डीडीएम में, 2022 में हुआ है पचपन, सॉरी पैंतालीस, दो हज़ार इक्कीस में हुआ इकतालीस, दो हज़ार बीस में हुआ तैंतीस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट। तो अब प्रॉफिट शानदार आ रहा है कंपनी का। अगर हम लोग बात करें कंपाउंड सेल्स ग्रोथ का तो 10 साल में सत्ताईस परसेंट, पाँच साल में चौंसठ, तीन साल में माइनस एक, टी टी एम में एक सौ अस्सी परसेंट। अगर हम लोग बात करें कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ तो 10 साल में तेरह परसेंट, पाँच साल में एक सौ अड़तीस परसेंट, तीन साल में चार परसेंट, टी डी एम में एक सौ पचहत्तर परसेंट। अगर स्टॉक प्राइस सी एच आर की बात करें तो 10 साल में इकसठ परसेंट, पाँच साल में तिहत्तर परसेंट, तीन साल में बासठ परसेंट और एक साल में एक सौ पंद्रह परसेंट। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो दस साल में सैंतीस परसेंट, पाँच साल में चालीस परसेंट, तीन साल में चौंतीस और लास्ट ईयर बाईस परसेंट। अगर बैलेंस शीट चेक करें कंपनी की तो दो सौ दो करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व है और कंपनी के पास कर्ज है एक सौ करोड़ का। ये कर्ज अभी दो तीन क्वार्टर से साल से इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। दो मार्च 2021 में देखो इनका रिजर्व, हाँ, इनके पास कर्ज 2019 में जीरो था, जीरो हो गया था, फिर 2020 में 9 करोड़ हुआ, 2021 में चौहत्तर, फिर 2022 में 22 मार्च में हुआ पचासी, अब हो गया 100 करोड़। तो कर्ज अभी इनका इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। तो कर्ज इनका हमें इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें कैश फ्लो की तो कैश फ्लो नेगेटिव में कंपनी के पास माइनस सत्रह करोड़ का कैश फ्लो है, नेट कैश फ्लो माइनस सोलह करोड़ है, तो कैश फ्लो तो है नहीं कंपनी के पास। <clears throat> अगर शेयर होल्डिंग पर, प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर अपनी होल्डिंग लगातार इंक्रीज करते हुए दिख रहे हैं हमें, और दिसंबर वाले क्वार्टर में बावन दशमलव सत्तर परसेंट की होल्डिंग है। ये होल्डिंग मार्च दो हज़ार बाईस में पचास दशमलव इक्कीस परसेंट की हुई थी और सितंबर वाले क्वार्टर में ये होल्डिंग इंक्रीज हुई है। और मार्च दो हज़ार बीस में चौंतीस दशमलव इक्यावन परसेंट की होल्डिंग हुआ करती थी, बट अभी इंक्रीज होकर के बावन दशमलव सत्तर परसेंट की हो गई है। आस्ते आस्ते प्रमोटर अपनी होल्डिंग इंक्रीज करते हुए दिख रहे हैं। अगर पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास सैंतालीस दशमलव तीस परसेंट की होल्डिंग है। और पब्लिक के अंदर आओगे अगर तो काफ़ी अच्छा पैसा लगा हुआ है प्राइवेट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का और कुछ इंडिविजुअल का भी। तो दोस्तों स्टॉक का नाम बताने से पहले बता दूं, अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाकर के आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो और आप भी इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग स्टार्ट करके चल सकते हैं। तो चलिए स्टॉक का नाम बताते हैं, Refex Industries Ltd और <clears throat> specialist manufacture and refiller and refrigerant refrigerant gas that are replacement for the chloro fluorocarbon.
तो ये इनकी वेबसाइट है, इनकी वेबसाइट पर आकर के आप इनके बिजनेस के बारे में बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हो, ठीक है। Quality beyond expectation, leading the way of with breakthrough innovation, a solid value system elegant with community to involve excellence. तो ये इनका प्रोडक्ट है क्वालिफाइड नेचुरल रेफ्रिजरेंट, ठीक है। तो ये इनकी प्रोडक्ट है, आप इनके प्रोडक्ट के बारे में इनके वेबसाइट पर आकर के बहुत अच्छे से जानकारी ले सकते हो, ठीक है। फिर चलते हैं हम लोग सीधा टेक्निकल पे, और टेक्निकल में बताएगा हमें कहाँ बाई करना चाहिए। प्रमोटर तो हमें कह रहे हैं भैया चीख चीख के कह रहे हैं कि भैया बाई कर लो, बाई कर लो, क्योंकि प्रमोटर की होल्डिंग हर हर कुछ क्वार्टर के बाद इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है। अगर हम लोग देखें तो इस स्टॉक ने, इस स्टॉक का प्राइस कभी आपको सोलह रुपये के रेंज में मिला करता था दो हज़ार अठारह में, ठीक है। फिर इसने इस रेंज को ब्रेकआउट दिया और फिर 120 का हाई बनाया, फिर कहीं आया नीचे और उस सत्ताईस रुपये के रेंज को अपना सपोर्ट बना करके फिर उठा। फिर इसने पचासी रुपये का रेंज को ब्रेकआउट करते हुए फिर एक रेंज में आई, फिर इसने हाई बना दिया एक सौ पैंसठ का, फिर आकर के फिर रेजिस्टेंस को सपोर्ट बना करके फिर उठा ये स्टॉक और अभी फिर ये नीचे की तरफ आ रहा है स्टॉक तीन सौ उनतीस, तीस, तैंतीस रुपये का हाई बना करके, पैंतीस रुपये का हाई बना करके फिर ये स्टॉक नीचे आ रहा है। दोस्तों इस स्टॉक को नज़रों में बना करके रख सकते हो। अगर ये स्टॉक दो सौ सत्ताईस के रेंज में मिले डेफिनेटली बाई करके चलो, या फिर इस रेंज में मिल जाए एक सौ अट्ठासी, एक सौ नब्बे तो भी बाई करके चल सकते हो, ठीक है। मेरा मानना ये है कि इस रेंज में बाई करके चल, चल सकते हो 222 के रेंज में, 222, 240 के रेंज में मिले डेफिनेटली बाई करो। उससे नीचे भी आ सकता है ये स्टॉक, कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन जिस जिस हिसाब से प्रमोटर की होल्डिंग इंक्रीज हो रही है उस हिसाब से इस स्टॉक के अंदर एंट्री बना करके चलना बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। दोस्तों जो भी स्टॉक हो, जैसा भी स्टॉक हो, ठीक है, हमें मनी मैनेजमेंट रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो करते हुए एंट्री बनाना चाहिए। और जब भी हंड्रेड परसेंट की प्रॉफिट देखे हमें अपने कैपिटल, अपने स्टॉक के अंदर जो भी हमने बाई करके रखा है स्टॉक, तो हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले अपना कैपिटल बुक कर लो, तो आपका मनी मैनेजमेंट होगा, प्रॉफिट छोड़ दो लॉन्ग टर्म के लिए। इससे भी बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक मिलेंगे, वहाँ आप इन्वेस्ट करके चल सकते हो, ठीक है। इस तरह से आप मनी रिस्क फ्री हो सकते हो, मतलब आपका एक भी परसेंट का रिस्क नहीं रह जाएगा इस स्टॉक के अंदर, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से बनाया गया था, ना कि बाई और सेल करने के लिए। अगर आपको एंट्री करना तो आप अपने रिस्क पर एंट्री करके चल सकते हैं।